Hi everyone, welcome and welcome back to my channel. So आप सब कैसे हो? तो मेरे ब्लॉग में आप सब लोगों का बहुत बहुत welcome है। आप लोगों को सुबह का प्यार भरा गुड मॉर्निंग। और फ्रेंड्स, मैं नहा धो ली हूँ और मैं अपना कंघी करने छत पे आई थी, तो मैंने कंघी भी कर लिया है। और मैं झाँक रही थी नीचे, डुग्गू परेशान कर रहा था अपने दादाजी को। और यहाँ हमारे देखो फूल कितने सारे प्यारे प्यारे दो तीन फूल लग चुके हैं, मतलब निकल आए पेड़ पौधे। जब मैंने दिवाली की माला थी वही मैंने लग, डाल दिए थे तोड़ तोड़ के फूल, उसी से इतने सारे फूल हो गए, पेड़ हो गए, सॉरी फूल तो अभी तीन ही लगे हैं। और मेरी सासू माँ यहाँ हाथ पैर कुच रही हैं और हम यहाँ टहलने आए थे, तो हमने फूलों की स्मेल भी ले ली। जब भी हमें स्मेल लेना होती है तो हम ऐसे ही ले लेते हैं, बस पेड़ में लगे रहते हैं, अपनी नोज़ थोड़ी लगा देते हैं उसी से, बस ऐसे करके सूंघ लेते हैं। बस हम तोड़ते नहीं फूलों को, पता नहीं हमारी आदत नहीं है फूलों को तोड़ने की। जब हम पूजा नहीं करते, पूजा बहुत ही कम करते हैं, जब कुछ त्यौहार वौहार होता है फेस्टिवल तभी हम पूजा करते हैं, वैसे हम पर डे पूजा नहीं करते। जो हमारे पापा जी हैं ससुर जी, वो डेली पर डे पूजा करते हैं, उनका एक दो घंटे का पूजा का वो सिस्टम रहता है। तो हम कहते हैं पापा जब करते हैं तो हमें क्या, जब बच्चों को क्या ज़रूरत है। और हमने यहाँ देखा नीचे आके, तो हमारा यहाँ, हमें यहाँ मिला बैगन और बैगन और धनिया और क्या था, सॉरी क्या था मैं भूल गई, मैंने खुद नहीं देख पाया, ध्यान दिया, मतलब वीडियो दूसरे दिन मैं डाल रही हूँ वॉइस, तो अब मुझे याद नहीं है खुद। और मैं यहाँ खीरा काटने लगी, हाँ खीरा लेके आए थे तो खीरा काट रही हूँ। खीरा कल के रखे हुए हैं, सबने खा लिए, बस ये मेरे और बा मेरे और मेरे हस्बैंड के खीरा है, तो हम अभी इनको खा लेते हैं मॉर्निंग में। और अभी ये दूध गर्म हो रहा है, दूध बॉयल हो जाएगा, फिर मैं इसमें ना दही डाल दूँगी, जामन डाल दूँगी, तो दही जमे जमा करेगा। अब डेली हम दही खाया करेंगे। तो हम दे रहे थे बेटे को, और बेटा हो गया था गुस्सा, तो हम फिर चले गए थे। फिर हमने सोचा हम और हस्बैंड खा लेते, मत खाओ तुम। तो यहाँ हमारी ये डुग्गू, ये डुग्गू, हाँ, तो डुग्गू और हस्बैंड खेलने लगे। और फिर मैंने ही खीरा अकेला खाया था बैठे बैठे, और क्या करती, अगर नहीं खाना है किसी को तो मत खाओ, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है किसी से।
और
हम यहाँ देने लगे बेटे को चोको, चोको उसने खीरा की मना कर दी, तो हमने सोचा उसको गर्म दूध हो ही गया है, हम चोको दे देते हैं। तो चोको उसको अच्छे भी लगते हैं, लेकिन चोको फिर भी उसने नहीं खाए थे। वो गुस्सा इतना इतना नखरेला लड़का है बहुत ज़्यादा। और आखिर लास्ट में क्या हुआ था, मेरे हस्बैंड ने मुझे धोखा दे दिया। सबसे बड़ी बात यही है, तो मैं आप लोगों को यही बता रही थी, मेरे हस्बैंड ने लास्ट में धोखा दे दिया।
और बात ये है तो मैं यहाँ कट भी गई थी, वो सॉरी कट नहीं गई थी, वो कांटा था, एक कांटा वाला बैगन था तो बहुत तेज कांटा लग गए सारे बैगन में कांटे कांटे। और ये कांटे वाले बैगन तो मैं पहली बार देख रही हूँ। मैंने मम्मी से बोला सास से, तो बोलती हैं ये देसी बैगन है इसलिए इनमें कांटे हैं। तो क्या सच में ये देसी बैगन में कांटे होते हैं? किसी को पता है क्या? मुझे बताइएगा, होते हैं क्या? मैं तो पहली बार देख रही हूँ ऐसा ऐसा बैगन कांटा वाला। तो फिर मैंने बैगन नहीं बनाया, मैंने कहा तुम ही काटना बैगन को, मैं नहीं काटूंगी, मैं काटूंगी मेरे चुभ रहे हाथों में, मेरे खुजली होने लगी थी। तो हम अभी चाय बना ले रहे हैं, अभी कुछ नहीं बना है, हमने खीरा खा लिया एक और एक रखा हुआ है। तो अभी हम चाय बना लेते सबके लिए और बेटे को दे दिया चोको। और एक तरफ दूध गर्म हो रहा है, मतलब एक दूध हमने गर्म करके रख दिया और दूसरा होने लगा, ये भी कल का परसों का है, सॉरी ये परसों का है। तो हमने सोचा दोनों मिक्स करके हम ज़्यादा दूध हो गया है तो दही जमा लेते हैं सब लोग, कल दोपहर में आराम से पी लेंगे। आज हम जमा देते एक और शाम तक रात तक जम जाएगा और फिर हम उसको कल पी लेंगे। तो एक दिन पहले ही दही जमाना पड़ता है, या सुबह जमाओ शाम तक जम जाता है, पर इतना अच्छा नहीं लगता, खट्टा नहीं हो तब तक मज़ा नहीं आता है लस्सी में भी। और हाँ फ्रेंड, मैं चावल के ये कुछ मिथौड़ियाँ बोलते हैं हमारे साइड में, वो सेक रही। और नाश्ता पानी करने के बाद इतना मूड ख़राब हो गया। वैसे तो नाइट से ही मूड ख़राब था, थोड़ा सा लड़ाई झगड़े हो गए हस्बैंड से। क्या है देखो, अब मेरा एक बेबी है डुग्गू, आप लोगों ने देखा है, मेरा बेटा पाँच साल का हो गया। और घर वाले और पता है ना आजकल के रिश्तेदार सभी ताने मार देते हैं कि अब सेकंड बेबी कब होगा, कि तुम्हारे बहू के बच्चा नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा। तो हमें गुस्सा आया, यही हमारे हस्बैंड ने बोल दिया तो हमें गुस्सा आया, हमने उनको सुना दिया कि हमारे पास बच्चा नहीं है क्या, हमारे पास बेटा है नहीं क्या, क्या चार बच्चों से ही कुछ होता है क्या। तो सच बोल रहे हैं ना कि चार बच्चे हो या एक बच्चा हो, क्या फ़र्क पड़ रहा है। और मेरे लिए तो भैया एक ही सही है, और भगवान ने दिया है उसको ही खुद सही सलामत रखे भगवान उसको। और यहाँ हो गया था डुग्गू गुस्सा, तो मैं मतलब ये सब सुनने के बाद ना मेरा मूड घूम गया था, तो मैं भी उसको डांटने लगी। वैसे मैं बेटे को बहुत ही कम डांटती हूँ, आप लोग देख रहे हो बहुत गुस्सा कर रही थी। भाई ऐसे दोस्त मतलब ऐसे लोग हैं इस दुनिया में कुछ जो ऐसे अजीब अजीब से लोग हैं जो इतना गंदा गंदा बोलते, भाई ऐसा थोड़ी होता। और हमें दूसरा बेबी चाहिए ही नहीं हो तो हम चाहते हैं कि हमारा यही बेबी खुश रहे। ऐसा नहीं है कि हम, ऐसा नहीं है कि हम मतलब आ, हम बेबी करना चाहते हैं हो नहीं रहे। ऐसा बात नहीं है हम खुद करना नहीं चाहते बेबी को क्योंकि हमारे पास एक है हम एक को ही रखना चाहते हैं। और फ्रेंड फिर गुस्सा होके हस्बैंड चल दिए थे मुझे छोड़ के। तो यहाँ देखिए मैं बहुत मतलब जूते वूते पहन के मैंने उनको बहुत रोका लेकिन रुके नहीं। फिर उसके बाद हमने किया था बेटे ने अपना बेड लगाया बिस्तर और फिर कुछ नहीं पड़े पड़े रोते रहते और कुछ नहीं किया। और घर वालों को भी नहीं पता था कि हस्बैंड कहाँ गए मेरे, उनका लड़का कहाँ गया। लेकिन बाद में शाम तक आए नहीं थे, मतलब शाम को आए नहीं थे। जब मैंने उनको बताया, घर वाले पूछ रहे थे कि कहाँ गए हैं, तो मैंने बोल दिया वो नहीं है और वो पता नहीं कहीं गए हैं, मुझे बता के नहीं गए। मैंने यही बोल और मैंने यही बोल दिया कि मैंने बस जाते हुए देखा है और मुझे बता कर नहीं गए। तो आप लोग देख रहे हो मैं यहाँ लेडी लेडी रो रही थी जब कैमरा ऑन था, जब बिस्तर लगाया था, जब से कैमरा ऑन ही था। तो आप लोग देख रहे हो मैं रो रही थी। और फिर मेरा बेटा आ गया था। मैं अपने बेटे के सामने रोती नहीं हूँ कभी भी, कितना भी दुख पड़े, कितनी भी संकट पड़ जाए, लेकिन मैं अपने बेटे के सामने नहीं रोती हूँ। तो आजकल पता नहीं रिश्ते को क्या हो गया है, मेरे बहुत रिश्ते को नज़र ही लग गई है, ऐसा लगता है पता नहीं किसके मतलब किसकी नज़र लग गई हमारे रिश्ते को। अभी तक तो पता है इतना अच्छा रिश्ता था, शायद किसी का भी नहीं होगा ऐसा लगता है। बहुत अच्छे से रहते थे, बहुत प्यार से रहते थे, कहीं भी जाते साथ खाते पीते थे। अब कुछ महीनों से देख रही हूँ, एक दो महीनों से पता नहीं किस टाइप का हो गया है। तो हम फिर आ गए थे अपना किचन में, जब हमारा नाश्ता पानी हुआ था फिर हम आके रो पी रो ओ लिए, फिर हम कि लेट भी गए, सो भी लिए और फिर हम किचन में आ गए। तो मम्मी बोल रही थी खाना नहीं बनाओगी सौम्या, कितना टाइम हो गया। तो हमने बोला मम्मी मेरा सर दर्द कर रहा है, मैं थोड़ी देर से बनाऊंगी। तो साथ में मान गई थी। तो मैंने थोड़ा सा आराम कर लिया था, आधे घंटा सो गई थी। फिर उसके बाद मैंने कहीं खाना बनाया था। तो आप लोग देख रहे हो। और कैसे कैसे दिन आ जाते हैं, कैसे कैसे अजीब होते हैं भड़काने वाले लोग, जो कुछ सोते सोचते नहीं है, बगैर सोचे समझे कुछ भी बोल देते हैं कि इनके बच्चा नहीं हो रहा है, ये इसीलिए नहीं कर रहे होंगे। भाई ऐसा बात नहीं है, हमें तो भगवान भगवान ने दिया है, उसी में एक में ही खुश है। और जो लोग बोलते हैं कि मैं इनके इनके अभी तक बच्चा नहीं हुआ, शायद हो नहीं रहे होंगे इनके, ऐसा नहीं है भाई। तो आप लोग सुन लीजिएगा, हम खुद नहीं पैदा करना चाहते अभी। जब तक हम अपने पैरों पे खड़े नहीं हो जाएंगे तब तक हम कुछ नहीं करना चाहते। जब तक भले ही डुग्गू कितना भी बड़ा हो जाए, दस साल का, पंद्रह साल का, जब तक हम दोनों में से हस्बैंड वाइफ में से कोई अपने पैरों पे खड़ा नहीं होगा तब तक हम दूसरा बेबी नहीं करने वाले। अभी तक हमने कोई प्लानिंग नहीं की है। तो जो जो लोग हैं जो बोलते हैं दुनिया में, उन लोगों को दुनिया से क्या करना है ये बताओ। कोई करे या ना करे या ना हो, क्या करना है इन चीज़ों से, पता नहीं, समझ में नहीं आता। लोग भी आजकल के कैसे कैसे अजीब लोग हैं। तो फ्रेंड्स सॉरी मैंने बहुत कुछ बोल दिया। इन जो मुझसे बोलते हैं उन लोगों के बारे में मुझे वैसे बोलना तो नहीं चाहिए, बट मुझे गुस्सा आ गई तो मैंने बहुत कुछ बोल दिया, तो सॉरी। और फ्रेंड मैं और मेरे हस्बैंड जा चुके इसलिए मुझे और गुस्सा आ गया था। और मेरे पति पता नहीं अब कब तक आएंगे, तो पता नहीं कहाँ गए हैं। अब आते हैं वैसे मैं आप लोगों को बताऊंगी, तो अभी तो पता नहीं है कहाँ चले गए और मुझे बताकर भी नहीं गए। जूते वूते कपड़े भी पहन गए हैं, खाना भी नहीं खा के गए हैं और नाश्ता ही कर गए हैं। नाश्ता भी उनने बहुत ही कम किया, ज़ोर ज़बरदस्ती से मैंने दिया था कि खा लो खा लो, क्योंकि हमने खीरा भी दिया था शुरू में, खीरा नहीं खाया था उनने। तो उनने थोड़े जो चावल के पापड़ थे ना, जो मम्मी ने बोल दिया था कि मैंने कहा था मम्मी से, मम्मी ये खा नहीं रहे पता नहीं क्यों, तब मम्मी ने कहीं उनको सम, बोला था कि खा ले खा ले बेटा खा ले, तब उनने थोड़ा एक दो खाया था, बस नाश्ता ही कर लिया और पता नहीं कहाँ चले गए। और अब देखते हैं कब तक आते हैं, शाम तक या कल तक, फिर मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो फ्रेंड्स मैं बना रही हूँ दाल, तो आप दाल दाल ही बना रही हूँ, घर में कोई सब्ज़ी भी नहीं है, शिमला मिर्ची पड़ी है, वो किसी को ख़ास अच्छी नहीं लगती है, मेरे को भी ज़्यादा ख़ास अच्छी नहीं लगती है और मम्मी पापा भी नहीं खाते हैं। तो भाई मैं मैं लोगों की बातों पे ध्यान देने वाली नहीं हूँ, अब बहुत ही हो गया, बहुत सुन लिया, अब तो मैं ऐसा करूँगी, एक कान से सुना करूँगी, एक कान से निकाला करूँगी, जिसको जो बोलना है वो बोलते रहो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और फ्रेंड्स देख रहे हो मेरी दाल बनके रेडी है। तो दाल में मैं बना देती हूँ, सॉरी दाल में डाल देती हूँ धनिया। और ये मैंने आप लोगों को बता चुकी बहुत सारे ब्लॉग में, मेरे घर की हल्दी इस टाइप की हो गई है कि बता नहीं सकती, तो उससे येलो कलर भी नहीं आता, कितना भी भर भर के हल्दी डालो लेकिन एकदम येलो नहीं लगता है। मुझे बहुत ही गुस्सा आता है, पता नहीं कैसा कैसा आजकल दुकान वालों पे भी, आज सब पे गुस्सा उतार रही हूँ, सब लोगों पे। तो आप लोग देख रहे हो जो मैंने दूध गर्म किया था, तो दूध गर्म किया था तो ट्राइपॉड थोड़ा उल्टा हो रहा था उधर की साइड, तो मैं सीधा करने चली गई थी। तो आप लोगों को अब दिख रहा होगा सही सही। तो ये दूध है, तो मैं इसमें डाले दे रही हूँ दही, जामन डाले दे रही हूँ। तो ये कल तक दही जम जाएगा और इसको फिर हम कल लस्सी बना के खा पी लेंगे। फ्रेंड ब्लॉग कैसा लगा तो ब्लॉग को यहीं एंड कर देते हैं। ब्लॉग में बहुत ज़्यादा मैंने आज सुना दिया आप लोगों को, तो माफ़ करना जो भी मैंने कुछ ज़्यादा बोल दिया हो। तो फ्रेंड्स आप लोगों से नहीं बोला है मैंने, आप लोग सोच रहे जो बोल लोग बोलते हैं उनसे ही बोला है मैंने। तो चलिए फ्रेंड नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं, बाय बाय।